ओम कैंशी महागड़ी शाय नमा, राधी राधी दोस्तों कैसे हैं आप सब? दोस्तों जेश्ट मास की किष्ण पक्ष की चत्विथी इस बाद 19 मैं दिन गुरुवार को है, इस दिन उत्रा पाशान नक्षत्र होने से प्रजापती नाम के शुब योग का निर्वान हो रहा है यह एक संकष्टी चत्विथी है, इस दिन भगवान शेख गणेश का प्रत और पूझन कहने से संकटों से छुटकारा मिलता है इस दिन सच्चे मन से भगवान शेख गणेश का ध्यान कहने मात से ही, भगवान शेख गणेश अपने भक्तों की सभी मनुकामनाव को पूझन कह देते हैं इस दिन प्रत कहने से चीवन की सभी परिशानी तूर होती है दोस्तों भगवान शिरी गणेश प्रथम पूझनिय है किसी भी देवी देपता की पूझा कहने से पहले भगवान शिरी गणेश की पूझा कहने का रिवाज है भगवान शिरी गणेश की पूझा किये बिना कोई भी पूझा पूर नहीं माने जाती और किसी भी नए कारे की शुरुवात में भगवान शिरी गणेश का अगर नाम नहीं लिया जाए तो वह कारे भी पूरा नहीं होता। धार्मिक माननेताओं के अनुसा चतुतितिति पर जो भगवान शिरी गणेश का पूजन करते हैं। भगवान शिरी गनेश उन पर पसंद होते हैं और उनकी सभी मनों कामनाय पूर्ण कर देते हैं। भगवान शिरी गनेश को बिख्ण विनाशक कहा जाता है। भगवान शिरी गनेश अपने भक्तों के जीवन के सभी बिख्णों को हर लेते हैं। भगवान शिरी गणेश रिद्धी सिध्धी के दाता और शुपलाप के प्रदाता है। जो भक्ते सच्चे मन से भगवान शिरी गणेश का पूचन करते हैं, भगवान शिरी गणेश उनके सभी रोग, शोग, कष्ट और दुख तरिदित्ता को हल लेते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको शास्त्रों में बताया गया भगवान शिरी गणेश को प्रसंद करने का एक बहुत ही आसान और प्रभापकारी उपाय बताने जा रहे हैं। इस उपाई को करने से भागवाई शिरी गनेश शीग्रही प्रसंद होते हैं और अपने भक्तों को सभी कष्टों से मुक्ती दिलाते हैं। भागवाई शिरी गनेश की करपा से सभी प्रकार के कष्ट दुख दूर हो जाते हैं और बिगडे काम भी बनने लगते हैं। यह उपाई आपको चतुर्थी दिथी पर कैना है। यह उपाई आप चतुर्थी दिथी पर किसी भी समय कर सकते हैं। लेकिन अगर यह उपाई आप चतुर्थी पर तो फैर यह संध्या काल की समय करेंगे तो ज्यादा उत्तम रहेगा। क्योंकि गणेश चत्विथी के दिन भगवान शिरी गणेश का पूजन दुपहर में और संध्यकाल के समय ही किया जाता है। उपाई कहने के रिए आप इसनान करके सुच लान या पीले रंगे बस्तर धारन करें। ध्यान रखें काले रंगे बस्तर भूल कर भी ना पहने क्योंकि काले रंगे बस्तर भगवान शिरी गणेश के पूजन में पहनना अशुब माना जाता है। अब आप एक पात्र में थोड़े से पवित्र चावल ने। पवित्र चावल यानि कि सावुच चावल जिने अक्षद भी कहा जाता है। साव चावल पवित्र माने जाते हैं और तूटे हुई चावल अशुद माने जाते हैं और भगवान शरी गणेश की पूजन में तूटे हुई चावल इस्तमाल नहीं किये जाते माननेता है कि अगर भगवान शिरी गणेश को जो व्यक्ति तूटे हुए चावल अर्पित करता है भगवान शिरी गणेश उसकी पूजा को स्विकार नहीं करते इसलिए आप चावलों को ध्यान से बीन कर साफ कर लें और सावुच चावल ही ले अब थोड़े से चावल आप लेकर इन्हें पानी से धूकर साफ कर ले अब चावलों को आप मंदिर में रखकर भगवान शिरी गणेश के सामने आसन बिछा कर पैट जाए इसके बाद भगवान शिरी गणेश के सामने एक शुद्धिघी कर दिया जलाएं और एक सुगंदे धूपती जलाएं ध्यान रखें आप दीपक को किसी बर्तन में रखें या फिर उसके नीचे कपड़ा बिछा लें या फिर थोड़े से चावल रख दें सीधा दीपक जमीन पर ना रखें क्योंकि जमीन पर रखा हुआ दीपक अपूर माना जाता है अब भगवान शिरी गणेश को सिंदूर से तिलक करें सिंदूर की लाली भगवान शिरी गणेश को बहुत पसंद है भगवान शिरी गणेश की प्रसंता के लिए भगवान शरी गणेश को सिंदूर से तिलक करें, इसके बाद अपने भी सिंदूर से तिलक करें, ऐसा करने से भगवान शरी गणेश की करपा प्राप्त होती है, और आर्थिक छेत्र में चली आ रही परिशानियां दूर होती है, धन का लाख होता है, अब अब भगवान शरी गणेश को बहुत प्रिय हैं अगर यह ना हूं तो आप किसी भी मिश्थान का या फिर गोड़ ये शक्तर का भोग लगा सकते हैं लेकिन ध्यान रखें आपको मीठी चीज का ही भोग लगाना है और आपने भगवान विश्णु को पहले से किसी चीज का भोग लगा रखा है तो उस प्लेट में आप भगवान श्री गणेश का भोग ना रखें क्यूंकि भगवान श्री गणेश के भोग में तुलसी जी नहीं डखी जाती ऐसे भोग को भगवान श्री गणेश स्विकार नहीं करते भगवान श्री गणेश को भोग लगाने के बाद आप थोड़ी स पिसी हुई साफ हल्दी लें और उसे आप गीले चावलों में मिला लें चावलों को पीले रंगा कर दें क्यूंकि भगवाई श्री गणेश की पूजा में सफित रंगे चावल इस्तिमाल नहीं किये जाते हल्दी मिलाने के बाद आप थोड़े से चावल अपने राइट यान की दाहिने हाथ में लें अब भगवाई श्री गणेश के सामने एक खाली पात्र रखें और इस मंतर का जाप करते हुए आप चावलों को भगवाई श्री गणेश के सामने रखे खाली पात्र में चड़ा दें मंतर है इदम अक्षतम ओम गन गन पते नमा इस मंतर का एक बाद जाप करते हुए आपको यह चावल भगवाई श्री गणेश के सामने रखे पात्र में चड़ाना है यानि कि भगवाई श्री गणेश को चावल अर्पित करने हैं फिर आप दूसरी बार अपने हाथ में चावल लें फिर से इदम अक्षतम ओम गन गन पते नमा मंतर का जाप करते हुए आप भगवाई श्री गणेश को चावल अर्पित करने हैं भगवाई शिरी गणेश को चावल अर्पित करने के बाद आप भगवाई शिरी गणेश के इस मंत्र का 108 बाद जाप करें मंत्र है ओम शिरी गणेशाय नमा मंत्र का जाप करने के बाद आप भगवाई शिरी गणेश की आति करें इसके बाद आप हाद जोड़कर भगवाज शिरी गणेश से अपनी सभी विउखन वाधाओं को दूर करने की प्रातना करें सभी कश्टों को दूर करने की प्रातना करें आपके जो भी समस्या है परेशानी है भैसा भगवाज शिरी गणेश को बताएं और अपनी मनुकामना पूर करने की प्रात्ना करने के बाद आपनी भगवान शिरी गणेश के जिस सिंदू से तिलक करा है उसे अपनी परिवार के सभी सदस्यों के भी तिलक करें इससे उन्हीं भी भगवान शिरी गणेश की कृप्रा प्राप्त होगी और भगवान जी को जो भोग लगाया है उससे प्रशाद के रूप में अपने परिवार सहित करें करें इस उपाई को करने से भगवान शिरी गणेश की कृप्रा प्राप्त होती है बिगन हर्ता भगवाई शिरी गणेश अपने भक्तों के सबी बिगनों को हल लेते हैं और चतुथी तिथी पर ब्रत रखने वालों को पूरे दिन कम से कम बोलना चाहिए और भोजन ग्रहन करते समय मौन ब्रत धारन करना चाहिए वाइना ब्रत का पूर्ण फल प्राप्त नहीं होता चतुथी तिथी पर जादा से जादा भगवाई शिरी गणेश का इस्मरण और पूचन करें यह उपाई आपको हर चतुथी पर करना चाहिए इस उपाय को करने ज़े भगवाई शिरी गणेश की कृपा हमेशा बनी रहती है आपने भगवाई शिरी गणेश को जो चावल अरपित करें हैं उन्हें चतुर्थी के दिन और रात में मंदिर में भगवाई जी के सामने ऐसे ही दखा रहने दें दूसरे दिन सुभह उठकर इसनानाधी करने के बाद आप इन चावलों को पक्षियों को डाल दें दोस्तों चतुर्थी तिथी का ब्रत और पूजन चंद देव के दर्शन और पूजन के बिना अधूरा रहता है इसलिए चतुर्थी तिथी पर भागवान श्री गणेश का पूजन करने के पश्चात रातरी में चंद देव के दर्शन का चंद देव को आर्थे अवश्य ही दें ऐसा कहने से ही चतुर्थी परत और पूजन का पूण फलप्राप्त होता है और पिग्नाधा भागवान श्री गणेश की करपा से सभी पिग्न बाधाएं दूर हो जाते हैं चतुर्थी का ब्रत माताएं अपने संतान के लंबी आयू और बहतर भविश्य के लिए रखते हैं इसलिए अगर आपके बच्चे के बेटा हो या बेटी उनके बिभा में बिलंब आ रहा है किसी कारणवश बिभा नहीं हो पा रहा है तो माता को अपने बच्चे के बिभा की कामना से भगवान श्री गणिश को माल पूए का भोग लगा कर ब्रत रखना चाहें और रातरी में चंद देप का पूचन अवश्य ही करना चाहें ऐसा करने से शीक्र बिभा के योग बनते हैं पूचन करने के बाद ब्रत का पारण करने से पहले आपने माल पूए और जिस मिष्ठान का भगवान श्री गणिश को भोग लगाया है उसे आप अपने बच्चे को खिलाएं जिसके बिभा के लिए आप यह प्रत रख रहें हैं और उसके मस्तक पर सिंदूर से तिलक भी क करें ऐसा केने से भगवान श्री गणिश को कर्फांसे वीभा में आ रही बिढबाथाएं दूर होते हैं और जल्द विभा के योग बनने लगेंगे तोर चितुर्थी के इस पावण श्री गणिश की कृपा प्राप्त करने के लिए इस आसान से उपाय को अवश्य करें इ उम्मिद हैं आपको हमारी वीडियो पसंदायी होगे प्लीज लाइक करे। हमारी इस वीडियों को पीट्रेंड्स और इस दारों में जादर सीचाधर शेयर करें। जister भेल इसका लाप उठा सकें। हमारी और फी वीडियोज के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले तैंक्स पूर वर्चिंग राधी राधे